अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो जी यहाँ पे हो रही है तैयारी केक बनाने की और मैं ना सबसे पहले तो मैंने क्रीम बीट करके ना रख दी है और इसको मैं फ्रिज में रख दूँगी। सबसे मुश्किल काम तो यही मुझे लगता है। और ना अब हो रही है यहाँ पे जी स्पंज बनाने की तैयारी और ना मैं यहाँ पे स्पंज बना लूँगी जल्दी से। और यहाँ पे थोड़ी गड़बड़ भी हो गई थी स्पंज बनाने में, लेकिन चलें काम चल ही गया था, हो ही गया था सही। और यहाँ पे हो गया केक रेडी। ये देखें मैंने अंदर से इसका फ्लेवर मैंगो रखा है और बाहर से जी ये 14 august की डेकोरेट कर दिया इसके ऊपर। और ये आपको कैसा लगे आप मुझे बताना। और सेंटर में देखें जी मैंने झंडा बनाने की कोशिश की है, बस कामयाब हो ही गई थी मेरी कोशिश। तो जी के, केक उठाते हैं और चलते हैं अम्मी के घर। और जी फिर हम अपनी अम्मी के घर चली गई मैं, और वहाँ पे मेरी कज़नें वगैरह भी आ रही थी, वो कहती आप भी आ जाएं, तो फिर हम भी चले गए। और वहाँ पे मेरी सिस्टर वगैरह ने घर पे ही पिज़्ज़ा बनाया हुआ था और साथ में और भी बहुत कुछ था खाना वगैरह। तो ये देखें जी ये बिरयानी थी। हम सब ने फिर खाना खाया मिल के और वैसे भी बहुत इंजॉय किया, बहुत मज़ा आया। तो जी यहाँ पे फिर रात को बारह बज गए, फिर बच्चों को 14 august वाले केक कटिंग करनी थी। तो जी यहाँ पे केक कटिंग होने लगी है और बच्चे नारे लगा रहे हैं पाकिस्तान जिंदाबाद, बच्चे फुल जोश में हैं। तो जी ये देखें बच्चों का जोश है, बच्चों का जुनून। और यहाँ पे होने लगी है केक कटिंग। और ये देखें अलाया ने केक कट कर दिया। बस जिस जिसके हाथ आया है, जिस जिस बच्चे के उस उसने केक कट किया, सब बच्चों ने केक कट किया। और ये हो गया जी 14 august का दिन। और यहाँ पे अलियान हो गया रेडी। और फिर जी सब बच्चे रेडी हो गए। तो जी आज हो गई है 15 august और कल बच्चों ने फिर खूब इंजॉय किया। इनके सब दोस्त आ गए थे, वो ये तो अभी सो रहे थे, सब दोस्त आ गए थे रेडी होके। वो कह रहे थे आंटी इनको भी रेडी कर दे। फिर मैंने जल्दी से बच्चों को रेडी किया और फिर हम कहीं बाहर भी चले गए थे, तो मैं vlog नहीं बना सकी। ये vlog 2-3 दिन का मिक्स है और 15 august हो गई। अब मैं आज बना रही हूँ कढ़ी। मेरा ना काफ़ी दिन से कढ़ी खाने का दिल था, तो मैंने क्या किया कि ना जो दही आती थी ना वो मैं थोड़ी थोड़ी फ्रीज़ कर देती थी। ऐसे ना दही का जायका बहुत अच्छा हो जाता है, खट्टा खट्टा सा। ताज़ी ताज़ी दही लाए ना तो वो मीठी मीठी सी होती है, कढ़ी अच्छी नहीं बनती। तो फिर जी थोड़ी सी फ्रीज़ हुई थी, थोड़ी सी मैंने ताज़ी मंगवाई, तो 1 किलो के करीब दही हो गई थी। फिर मैंने ना थोड़ी सी कढ़ी बनानी थी, बस ज़्यादा नहीं बनानी थी। थोड़ा सा मेरा दिल था कि थोड़ी सी बनाऊँ जो कि जल्दी से बन जाए। ज़्यादा बनाने लग जाओ तो पूरा दिन निकल जाता है, पता ही नहीं चलता। तो फिर मैंने झटपट से थोड़ी सी कढ़ी बनानी। और यहाँ पे देखें मैंने ना दही और बेसन को ग्राइंड कर लूँगी।
मैंने कहा चलो जल्दी जल्दी से करती हूँ आज सारे काम। तो मैंने फिर ये ग्राइंड करने वाला ही मैंने कहा चलो ये जल्दी हो जाएगा, अगर मधानी से करती तो बहुत टाइम लग जाना था क्योंकि दही भी फ्रीज़ थी। तो जी ये हो गया। मैंने ये एक, एक बार मैंने ग्राइंड करके निकाल लिया, मैंने दूसरी बार भी निकाल लिया। तो अब इसके अंदर मैं ऐड कर दूँगी नमक, हल्दी और जी लाल मिर्च पाउडर, और इनको मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। ये देखें हैंड विक्स से ही आप मिक्स कर लें। ये चीज़ें आप ना जग में भी डाल सकते हैं, लेकिन मुझे याद नहीं रहा, मेरे ज़हन से निकल गया, फिर मैंने ऐसे। और यहाँ पे देखें प्याज, लहसुन और हरी मिर्ची, प्याज तो मैं ऐसे ही डाल दूँगी और हरी मिर्ची और लहसुन जो है ना वो भी मैं ग्राइंड कर दूँगी जल्दी से ना, वो भी मैं ग्राइंड करके डाल दूँगी। पीसने वाला काम बहुत फिर लेट हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने ऑयल डाल दिया, थोड़ा सा घी डाला है और ना प्याज डाल के इसको हल्का सा लाइट सा कलर देना, मैंने इतना नहीं देना, फिर ना वो करी जो होती है वो ब्लैक ब्लैक ब्राउन सी हो जाती है। मैंने बनानी थी वाइट वाइट करी जो कि देखने में भी अच्छी लगे। और ये देखें यहाँ मैंने लहसुन और हरी मिर्चें भी ग्राइंड करके डाल दी हैं, प्याज मैंने इतने कोई ब्राउन वगैरह नहीं किए। तो ये मसाला फ्राई हो गया है, इसने तेल छोड़ दिया है। तो अब इसमें मैं ये डाल दूँगी, ये जो मैंने मिक्सचर बनाया हुआ है लस्सी और दही, सॉरी दही और बेसन का, तो ये भी मैं इसमें डाल दूँगी और अच्छी तरह से मिक्स करके अब इसको मैं पकने के लिए छोड़ दूँगी। दूसरी साइड पे जी यहाँ पे मैंने पकौड़ों की तैयारी शुरू कर दी है और पकौड़ों में जी हरी मिर्चें, आलू, प्याज और ये है पालक, ये सारी चीज़ें मैं डालूँगी। धनिया तो मुझे मिला ही नहीं था और घर पे भी नहीं आया था। तो जी यहाँ पे ना फिर मैं करी को मिक्स करी जा रही थी साथ साथ, मैंने कहा इसमें घुटनियाँ ना बन जाए तो इसको मिक्स करी जा रही थी और बॉयल आने तक ना इसके ऊपर मैं ढक्कन भी नहीं लगाती ताकि ये बाहर ना गिर जाए, लेकिन <laughs> जो होगा वो फिर आप देख लेना। तो यहाँ पे जी वही वाला मैंने बाउल ले लिया है, इसमें मैं सारा कुछ ये डाल दूँगी, प्याज, आलू, हरी मिर्चें, बेसन, ये सारी चीज़ें मैंने डाल दी हैं और ज़ीरा, नमक और जी इसमें जाएगा लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, धनिया पाउडर भी डाल दिया और मैंने फिर साबुत धनिया भी इसमें ना डाल दी है। तो जी इसमें मैं जो पकौड़े होते हैं ना, मैं इसमें लेमन ज़रूर डालती हूँ, या फिर लस्सी डाल देती हूँ, लस्सी ना हो तो फिर मैं लेमन डाल देती हूँ। तो जी मैंने इसमें लेमन डाल दी है और इससे ना पकौड़ों का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, आप ज़रूर ट्राई करना, अगर आपको अच्छा लगे तो आप मुझे बताना। तो जी इसमें मैं दो लेमन डाल दी हैं और थोड़ा सा इसमें मैं डाल दूँगी बेकिंग सोडा, जो ना मीठा सोडा भी उसको बोलते हैं, बेकिंग सोडा, वो डाल देंगे थोड़ा सा। और अब इसमें ना मैं पानी थोड़ा सा ही डालूँगी और इसको मिक्स कर लूँगी, ज़्यादा ना पतला नहीं करना इसको, बेसन को, बस थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा से रखना है। तो जी यहाँ पे मिक्स कर लेंगे जल्दी जल्दी से।
तो जी ये मिक्स हो गया, इसको ना मैंने थोड़ी देर के लिए साइड पे रख दिया था। और यहाँ पे अब मैं बना लूँगी जल्दी जल्दी से पकौड़े। तो जी कढ़ाई में तेल गरम हो गया है और अब इसमें मैं पकौड़े डालती जाऊँगी। ये जो कढ़ाई है ना लोहे वाली, इसके साथ पकौड़े चिपकते नहीं हैं। कोई और कढ़ाई में डालें ना तो सारे पकौड़े साथ ही चिपक जाते हैं। पता नहीं या मेरे साथ ही ऐसा होता है, मेरे साथ तो ऐसे ही होता है। ये वाली कढ़ाई में मेरे से नहीं चिपकते, किसी और में मैं डालूँ या कोई पैन में डालूँ तो वो चिपक जाते हैं। तो यहाँ पे ना पकौड़े फ्राई हो गए हैं, सॉरी <laughs> फ़ैन कह रही हूँ, फ्राई हो गए हैं और इनको मैं निकाल दूँगी। ये देखिए, और इतने मज़े के क्रंची क्रंची पकौड़े देख के मेरे से तो सब्र ही नहीं हुआ, मुझे तो भूख लग गई थी। और फिर मैंने अपने लिए प्लेट में निकाल ली है, केचप डालूँगी और जी मज़े से मैंने भी पकौड़े खाए, बहुत ही मज़े के थे, बहुत ही टेस्टी थे, क्रंची क्रंची से। इसमें ना बेसन का भी बड़ा होता है, करी पकाने में ना बेसन ना ना अच्छा हो तो सारा मेहनत बेकार चली जाती है। तो इसलिए पहले मेरे साथ ऐसे ही होता था, कभी बेसन नहीं अच्छा आता था, मुझे पता नहीं होता था, लेकिन अब मुझे पता चल गया कि बेसन को अच्छा है या नहीं अच्छा, फिर मैं पकाती हूँ, वरना इतनी मेहनत करने का कोई फ़ायदा नहीं है। और यहाँ पे जी करी भी बन गई है, पकौड़े बन गए हैं, अब इसको मैं इसमें डाल दूँगी। और जी फिर ना मैंने इसको ज़ीरे का और लाल मिर्च जो साबुत होती है ना, या गोल या लंबी, उसका तड़का लगा दिया, वो मैंने शूट नहीं किया, सॉरी।